Friends subscribe the AskMachnology चैनल and hit the bell icon to get all new updates about AskMachnology's informative videos Hello friends, I am Ashish and welcome to AskMachnology, the EduTech informative चैनल पे Friends after the cause and effect diagram and difference between corrective action and preventive action and root cause identification through Y-Y analysis In all these videos, we are finally talking about kappa format and so as I have said that कि इन तीनों टॉपिक को कवर करने के बाद हमारे लिए बहुत इजी हो जाएगा कापा फॉर्मेट को फिल करना तो अगर आपने मेरी पिछली वीडियो अभी तक नहीं देखिएं तो आप उन्य वीडियो को देख सकते हैं सारी यूसफुल लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे और अगर आप चैनल पर नहीं है और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें और चैनल को सब्सक्राइब परने बाद बैल आइकन को भी दवाएं ताकि आग्या नहीं वीडियो की अपडेट्स आपको मिल जाएं तो फ्रेंस अगर वीडियो आपको जरा सी भी अच्छी लगती है इंफॉर्मेटिव लगती है, यूस्फुल लगती है तो प्लीज यार वीडियो को like जरूर करें क्योंकि आपके likes मेरे को motivate करते हैं तो है friends, without wasting any time कापा format के बारे में बात करते हैं और वीडियो को stat करते हैं तो friends, जैसे कि कोई customer complaint हमारे पास आगी तो customer हम से बोलता है कि इसका मुझे आप कापा भर के दो इसका action plan मुझे दो, इसे action plan भी हम कहते हैं, क्योंकि इसमें हमें क्या दिखाना पड़ता है format में, हमें problem को define करना होता है, उसका root cause identify करना होता है, उसके बाद जो root cause इसका निकला, उसके हमें corrective action लेना पड़ता है, और फिर जो हमने corrective action लिया है, उसे validate करना पड़ता है, उसके हिसाब से customize कर रखता हो इस format को, और अपने नाम से वो उसे जानते हैं, जैसे कि for example, मारूती company जो corrective action मांगती है, वो मांगती है A3 पे, उनका जो format का नाम है, वो है A3, और हम Honda 2 wheelers की बात करें, तो वो मांगती है 5W1H पे, इसी तरह से हम बात करें, TVS Breaks इंडिया की, तो वो मांग लेते हैं सीधा 8D, 8D जो कि मतलब बहुत popular कापा का format है, जैसे कि हम 8 disciplines बोलते हैं, उसमें हमारे steps होते हैं, हमने problem को define किया, corrective action लिया, root cause निकाला और closer तक लेके, वो सारे 8 steps उसमें होते हैं, इसलिए उसे 8D बोलते हैं, यह काफी popular format है, तो इस तरह से different formats होते हैं, काप से उने जाना जाता है, difference उसमें क्या होता है, बस formatting का difference होता है, बाकि जो problem identification हम करते हैं, root cause निकालते हैं, actions लेते हैं, सब बाते हैं मतलब same ही होती हैं, चीज एक ही होती है, बट जो formatting होती है, उसका थोड़ा सा फरक होता है, और कुछ companies अपना internal कापा का format बना लेती हैं, अप sheets का format है, तो चलिए इस action plan को देखते हैं, zoom करके अच्छी तरीके से, कि इसमें क्या-क्या details पूछी गई हैं, और उने कैसे-कैसे fill किया जाएगा, तो सबसे पहले यहाँ पर पूछ रखा है, कापा number, जो की 07 इसमें डाल रखा है, यह आप अपने इसाब से डाल सकते हैं, जो भी मतलब coding कर सकते हैं, कौन से number के हमारी problem है, उसके बाद यहाँ पर है reference NCR number, मतलब NCR का है यहाँ पर non-conformance report, जैसे कोई भी NCR हमारी आती है, non-conformity आती है, कुछ भी हमारा defect raise होता है, तो वो defect किस part में हुआ, कब हुआ, किस quantity में हुआ, कहां पर हुआ, वो सारी report NCR report मे लिंक कर रखा, इसमें, यहाँ पर date आ गई है, किस date में का पर raise हो है, हमारा जैसे 15-7-2018, उसके बाद यहाँ पर part number आ गया, part name आ गया, अब part name है, यहाँ पर stay FR clamp और part number हमारा 123455 जो भी है, इसके बाद rejection quantity, कितनी rejection की quantity यहाँ पर 22 दे रखी है, तो friends इसके बाद यहाँ पर problem define करिए कि यह problem है कि actual में, तो यहाँ पर जैसे कि problem दिखा रखी है, band part found at customer end, कि कोई हमारा part है, वो band condition में मिल रहा है, customer end पर, तो सबसे पहले हम इसमें क्या करेंगे, यहाँ पर हम CFT members की list बनाएंगे, मतलग एक cross functional team हम बनाएंगे, इसमें कि हम different departments से बंदे लेंगे, जो कि प्रोडक्शन से एक बंदा ले लिया, और maintenance से एक बंदा ले लिया, उसके बाद यहाँ पर containment action दे रखा है, containment action मतलब जब वो problem आई, तो उस पर जो हमने sudden action लिया, जो immediate action हमने उस पर लिया, वो क्या लिया, वो हो था हमारा containment action, जैसे कि यहाँ पर हमने क्या किया, जो problem आई त process stock re-verified, जो भी हमारा finished good पढ़ा था और जो भी in process में हमारा material पढ़ा था, वो सारा हमने re-verify किया, कि उसमें कोई कमी तो नहीं है, तो यहाँ पर responsibility हमने दे दी किसी की भी, और target date उसी दिन की हो गई, जिस दिन वो हमें NC मिली थी, उसके बाद यहाँ पर नीचे cause and effect diagram दे सकते हैं, उन्हें identify करने के लिए, तो यहाँ पर हम जो fishbone diagram यूज कर रहे हैं, उसमें man machine material method हमने use किया है, 4 amp पर किया है, उसे आप 6 amp पर भी कर सकते हैं, तो हमने यहाँ पर normally 4 amp पर करके दिखाया हुआ है, तो इसमें cross functional team अपना input देगी, brainstorming करेगी, और देखेगी क्या-क्य उसमें causes हो सकते हैं, failure के, जैसे कि यहाँ से जो भी inputs है, man machine material method, तो output हमारा क्या हो रहा है, band part found, तो उसमें man में हम देखें, तो man में हो सकता है, जैसे handling not proper, क्या पता हो handling ठीक से ना कर रहा हो, bin में अच्छी तरह किसी ना रख रहा हो, part को, और man में हाँ पर हो गया है, जैसे क निकालना है, क्या पता, वो unskilled हो, उस वज़े से part reject हो रहे हो, और यहाँ पर machine की कमी हम देखें, क्या पता, machine malfunction कर रहे हो, stroke ठीक से ना ले रहे हो, जिस वज़े से हमारे part reject हो रहे हो, और या फिर यहाँ पर tool and die हमारी bear out हो जिस वज़े से हमारा part खराब बन रहा हो, उसके यहाँ पर material में हम देखें, तो material not as specification हो सकता, हमारा material गलत हो, ठीक है specification कर अकॉर्डिंग ना हो, उसके बाद यहाँ पर method में हम देखें, तो यहाँ पर improper operating procedure हो सकता, हेमारा operating procedure थोड़ा गलत हो, उसमें कुछ flaws हो, या फिर यहाँ पर in adequate material handling हो, in adequate material handling जैसे कि आप देख सकते है, से red कर रखा हमने क्योंकि हमारा root cause निकला है यह बाद में red कर दिया था जब हमें पता लगया कि हमारा root cause है तो नीचे यहां पर दे रखा अगला step root cause वायवाय analysis tool के इसमें use किया गया है इसमें root cause को identify कर रहे हैं तो इसमें हमने root cause दो जगा किया है एक किया है occurrence के लिए और एक किया है outflow के लिए मतलब की detection के लिए कि occurrence मतलब वो बना कैसे और बन गया तो फिर वो आगे flow कैसे हो गया detect क्यों नहीं हुआ उसके लिए तो यहां पर वाय वाय जब हमने किया occurrence पर तो उसमें सबसे पहले हमने question पूचा band part found at customer end मतलब की band part हमें customer end पे मिला और फिर हमने question की हवाय तो वहाँ पर part band between die and punch उसमें investigate किया तो पता लगा कि हमारा part वो band हो रहा है die और punch के बीच में दबने से अब वो कैसे हो रहा है वाय part jam at die outlet मतलब की जो die outlet है जहां से part निकलता है finish वहाँ पे वो jam हो जा रहा है part तो jam कैसे हो जा रहा है वाय तो यहाँ पे निकल के आया there is no provision of discharge conveyor मतलब की वहाँ पे कोई भी discharge conveyor की proper विवस्ता नहीं है तो जो हमारा यह random ने कर रखा है हमारा हो गया root cause अब इस पर हमें action लेना पड़ेगा तो root cause पर जो हम action लेते हैं उससे क्या बोलते है corrective action तो जो हमारा root cause निकलता है उसका हमें उल्टा ही करना होता है तो वह हमारा एक corrective action हो जाता है मतलब की जैसे कि अब वहाँ पे discharge conveyor नहीं है तो हम क्या करेंगे वहाँ पे एक conveyor लगा देंगे अब वह हमारे उपर है कि हम किस तरह की conveyor वहाँ पे लगा सकते हैं वह आप अपना wisdom यूज करके अपना experience और knowledge को यूज करके corrective action ले सकते हैं तो यहाँ पे हम corrective action लेंगे conveyor को वहाँ पे implement करेंगे उसके बाद यहाँ पे आ गया outflow तो outflow पे जब हम कर रहे हैं वाई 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 analysis तो सबसे पहला question क्या आता है band part not arrested at final inspection कि final inspection पे band part नहीं पकड़ा गया क्यों नहीं पकड़ा गया वाई क्योंकि inspector not aware inspector अमारा aware नहीं था वह क्यों aware नहीं था because unskilled inspector कि जो हमारा inspector था वो unskilled था तो unskilled था इसका मतला हमें उससे training देनी पड़ेगी उसे दो बारा से बताना पड़ेगा उसे skilled करना पड़ेगा ठीक है तो यहाँ पे जो हमारे root cause निकल के आए है occurrence का there is no provision of discharge conveyor और outflow का unskilled inspector तो उनी के हमने यहाँ पे corrective actions लिये नीचे तो यहाँ पे occurrence का corrective action क्या हो गया proper discharge conveyor is implemented के हमने discharge conveyor implement कर दिये है तो Mr. Vijay ने target date लिये यहाँ पे 15 को problem आई थी 18 को उन्होंने यह corrective action ले लिया उसके बाद outflow पे हमने क्या किया training दी और इंस्पेक्टर को और gauge implement कर दिया एक हमने कि इस gauge से वो inspect करेगा और उसी के हमने उसे training भी दे दी तो इससे भी हमने क्या कर लिया target date इसकी भी 18 रखी 18 को हमने इसे achieve कर लिया उसके बाद preventive action अब ऐसा तो नहीं है जो हमने corrective action ले लिया root cause पे अब यह problem आईगी नहीं फिर भी यह आ सकती है तो process को और ज्यादा अच्छा बनाने के लिए और ज्यादा अपनी quality को improve करने के लिए हमने preventive actions भी वहाँ पे लिये तो preventive action हमने कैसे लिये training given to operator for proper material handling and instruction is given about overflow of material in bins मतलब कि जो operator हो सकता है वहाँ पे material handling ठीक से ना कर रहा हो, overflow कर दे रहा हो material को और bins के उपर bins को रख दे रहा हो जिससे हमारा part damage हो सकता है, band हो सकता है तो उसके लिए भी हमने उसे training दे दी अच्छी तरीके से कि हमें ऐसे ऐसे बिंस लगाने और इस वाई से rejection नहीं बननी चाहिए तो इसकी responsibility मिस्टर वीजे, मिस्टर राहूल की यह भी हमने 18 तारिक को कर दिया उसके बाद outflow पे हमने एक preventive action लिया, वो कैसे लिया, limit samples are displayed at final inspection final inspection हमने limit sample लगा दिया, limit sample क्या होते है, जैसे कि वो एक aesthetic samples होते हैं जिने देखके हम बता सकते हैं कि यह हमारा part okay है, यह reject है, जिससे कि जो inspector वहाँ पे है, वो identify कर सके देखके कि यह हमारा part चल जाएगा और यह part हमारा नहीं चलेगा, तो हमने क्या किया, limit sample are displayed at final inspection stage and training is given to inspector और इंस्पेक्टर को उसके हमने training दे दी, तो यह भी हमने achieve कर लिया 18 साथ 2018 को, उसके बाद actions to prevent recurrence, अब recurrence को रोकने के लिए हमने क्या क्या action लिये, यहाँ पे एक actions की list बना रखी है, तो जो भी action हमने लिये हैं, उसे हम tick कर सकते हैं यहाँ जैसे कि update pfme, हमने process fme, थोड़ा change किया, अगा change किया तो उस पे आप tick कर दीजिए, उसके बाद update control plan, control plan हमने change किया, हमने वहाँ पे inspection gauge लगा दिया, तो हमने उसमें डाला, तो update कर दिया, हमने control plan, उसके बाद update work instruction, तो हमने gauge implement किया, तो work instruction भी उसकी बनाई, तो work instruction अपडेट करी है, तो उस पे भी हमने tick लगा दिया, और जो जो action जिस-जिस date में हमने लिये है, वो date इसमें यहाँ पे implementation date हमने डाल दी, तो यह जो जित charge conveyor यहाँ पे लगा रखी है, इसका photo हमने डाल दिया, उसके बाद यहाँ पे operator training दिया हमने, तो यह जो भी evidences है, यह मतलब एकदम proper evidence नहीं है, मैंने आपको समझाने के लिए इसमें लगा रखे है, मतलब इस तरह से frame किया जाता है, तो यहाँ पे operator training लगा दी, यहाँ पे W customer को submit करते है, तीक है, इसके बाद यहाँ पे सबसे last में आया problem closer and sign off, तो problem process summary है, जिसमें हमने define कर रखा है problem closer को, कि जो problem हमारी define हुई कब, past 15 तारिक को, उसके बाद complete कब हुआ, 15 तारिक को ही, और इसके बाद containment action हमने 15 तारिक को ही लिया, तीक है, उसके बाद root cause analysis हमने 16 को किय लिया, उसके बाद corrective action हमने 17 को start किया और 18 को ले लिया, उसके बाद preventive action हमने 18 को start किया, 18 को ही complete कर दिया, अब इसके बाद यहाँ पे आता solution confirmation, जो भी हमने corrective actions लिया है, क्या वो ठीक है, उन्हें कैसे हम evaluate करेंगे, जैसे कि अब हमारी supply जो जाएंगे, हम 5 या 10 supply में observation लेंग जो हमने action लिया था वो effective है, तो यह date completion की जब आ जाएगी, जब हमारी observation खतम हो जाएगी, और उसके बाद यह closer की dates भी fill कर दे जाएगी, तो इस तरीके से हम पूरे action plan के format को fill करते हैं, तो जो चीजे होती है, सभी formats में same ही होती है, बस formatting का थोड़ा सा फरक होता है, कोई सारी यही होती है, steps यही होते है, हमें सभी में यही करना होता है, problem को define करना होता है, उसके बाद cft बनती है, उसके बाद containment action लिये जाते है, cause and effect डाइग्राम में हम identify करते हैं causes को, उसके बाद root cause निकाला जाता है, occurrence पे, outflow पे, उसके बाद जो root cause निकला है, उन पे corrective actions लिये जाते हैं, process को और बैतर बनाने के लिए फिर पर प्रिवेंटिव एक्शन लेते हैं, उसके बाद जो जो एक्शन हमने लिए हैं, उनके evidences attached की जाते हैं साथ में, फिर सारी problems जैसे जैसे हमने जिजिस phase में complete करी हैं, उनको define किया जाता है closer तक, तो इस तरह से हम Kappa के format को fill कर सकते हैं तो friends यह सब था Kappa format के बारे में कि हम Kappa के format को कैसे कैसे fill कर सकते हैं क्या क्या उसमें details हमें डालनी होती है कैसे action plan को हम customer को submit कर सकते हैं तो I hope इस वीडियो को देखने के बाद आपके doubts clear हो गये हैं तो अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज इस वीडियो को like जरूर करें और मुझे कुछ पूछना चाते हैं तो प्लीज मुझे comment करें इस वीडियो के असाथ share करें और ऐसे informative वीडियो देखने के लिए प्लीज मेरे चैनल को subscribe करें चैनल को subscribe करने को बाद बैल आइकन को जरूर दबाए ताकि मेरे चैनल की updates आपको मिल जाएं और friends साथ ही साथ मेरे facebook page को भी like करें which is also ask methodology सारी useful link आपको description में मिल जाएंगे तो friends मिलते हैं नेक्स वीडियो में तिल रें keep learning, keep doing and be technical